नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन अच्छे और सिलेक्टेड लेवल का है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है, बिहार का मुख्य त्योहार है। ऑप्शंस हैं आपके, option A Onam, option B Pongal, option C Baisakhi and option D Chhath. तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी छठ। बिहार का जो मुख्य त्योहार होता है दोस्तों वो है Chhath Puja. Question number two, Chhath पर्व में किस देवता की पूजा होती है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए चांद, option B Durga, option C Surya and option D है दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर होगा ऑप्शन सी सूर्य। जी हाँ दोस्तों, जो बिहार का मुख्य त्योहार है छठ पर्व, तो छठ पर्व में किस देवता की पूजा होती है? छठ पर्व में होती है आपकी सूर्य देवता की पूजा। क्वेश्चन नंबर थ्री, सिलवासा राजधानी है, मतलब सिलवासा जो है वो किसकी राजधानी है? ऑप्शंस हैं दादरा एवं नगर हवेली की, ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश की, ऑप्शन सी दमन एवं दीव की, ऑप्शन डी लक्षद्वीप की। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा ऑप्शन ए दादरा एवं नगर हवेली। तो जो दादरा एवं नगर हवेली है हमारा केंद्र शासित प्रदेश है ये यूनियन टेरिटरी, इसकी जो राजधानी है वो है दोस्तों सिलवासा में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से कौन भारत का केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? ठीक है, क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिए करें, क्योंकि दोस्तों जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं आप लोग गलती करके आते हैं क्योंकि आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते नहीं हैं। तो पहले क्वेश्चन के लिए पढ़ लें बिल्कुल ध्यान से और उसको समझ लें। अगर एक बार में समझ में नहीं आए तो दूसरी बार फिर से पढ़ें। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? ऑप्शंस हैं पांडिचेरी, दमन एवं दीव, नागालैंड, लक्षद्वीप। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी नागालैंड। जी हाँ दोस्तों, नागालैंड केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, ये पूर्ण राज्य है। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा स्पर्श करती है? तो भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी सीमा सबसे ज्यादा राज्यों की सीमाओं से मिलती है? ऑप्शंस हैं Uttar Pradesh, option B Assam, option C Andhra Pradesh and option D Madhya Pradesh. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश दोस्तों भारत का एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा सर्वाधिक राज्यों को सीमा को स्पर्श करती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है? ऑप्शंस हैं option A eight, option B nine, option C five and option D है आपका दोस्तों सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए आठ राज्यों से। कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कौन सी रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? कौन सी रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? ऑप्शंस हैं मकर रेखा, ऑप्शन बी विषुवत रेखा, ऑप्शन सी आर्कटिक रेखा एंड ऑप्शन डी कर्क रेखा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी कर्क रेखा। तो कर्क रेखा जो है वो भारत के मध्य से होकर गुजरती है और भारत के आठ राज्यों से भी होकर गुजरती है। जैसे कि लास्ट क्वेश्चन था, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो कर्क रेखा है वो भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? तो आठ राज्यों से गुजरती है। ठीक है, तो ये है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, भारत और श्रीलंका को पृथक करने वाला जलडमरू मध्य क्या कहलाता है? भारत और श्रीलंका को पृथक करने वाला जलडमरू मध्य क्या कहलाता है? ऑप्शन है हार्मुज जलसंधि, ऑप्शन बी डोवर जलसंधि, ऑप्शन सी पाक जलसंधि एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन सी पाक जलसंधि।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, श्रीलंका को भारत से पृथक करती है। श्रीलंका को भारत से पृथक करती है। ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए मन्नार की खाड़ी, ऑप्शन बी बंगाल की खाड़ी, ऑप्शन सी पामीर ग्रंथि एंड ऑप्शन डी विंध्यन पर्वत श्रेणी। ऑप्शन करेक्ट होगा आपके यहाँ पर ऑप्शन ए मन्नार की खाड़ी। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ऑप्शन हैं option A Orissa, option B Uttar Pradesh, option C आपका है दोस्तों गुजरात एंड ऑप्शन डी होगा आपका बिहार। तो कर्क रेखा का ये तीसरा प्रश्न आया है। फर्स्ट क्वेश्चन था कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आंसर इसका आठ राज्यों से होकर गुजरती है। सेकंड क्वेश्चन आया था कि भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? तो भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। और अभी क्वेश्चन आया है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन ए उड़ीसा। तो उन जो आठ राज्य हैं उनमें ये भी हैं उत्तर प्रदेश, गुजरात और बिहार से मतलब कर्क रेखा होकर गुजरती है। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपके लिए इसी तरह से बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आता रहता हूं और केवल वो क्वेश्चन डालता हूं जो कि आपके प्रीवियस टेन इयर्स के एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो जैसे आपको ये क्वेश्चन हो सकता है सरल लगे हों, बहुत ही ईजी क्वेश्चन लगे हों, लेकिन दोस्तों मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही एक वीडियो डाली थी, एक्चुअली दो वीडियो डाल चुका हूँ, उनमें मैंने आपके लिए दिखाया था एक आर्मी के जीडी का पेपर लेके कि आपका जो पेपर होता है उसमें किस टाइप के general knowledge के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो को ज़रूर देखें, उसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने वीडियो को काफ़ी ज़्यादा वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा और आपने वीडियो से आपने वीडियो को शेयर भी कर दिया होगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।